Hello guys, welcome back to Desi Spark. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं upcoming CNG car Maruti Suzuki Swift के बारे में। एंड जैसा इससे पहले वाली वीडियो में हमने आपको बताया था कि Maruti Suzuki Swift CNG में आने वाली है, एंड उस वाली वीडियो में हमने आपको थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन दिया था Swift CNG के बारे में। बट अब आने वाली Maruti Suzuki Swift CNG का ऑलमोस्ट हर एक डिटेल आ गया है। एंड हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि Maruti Suzuki Swift CNG कौन कौन से वेरियंट में आने वाली है, क्या एग्जैक्ट Price होने वाला है एंड क्या कुछ वेरियंट वाइज Features मिलने वाला है। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें एंड आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सो जैसा आप भी जानते हैं कि मार्च के महीने में Maruti Suzuki ने अपनी डिजायर को cng में लॉन्च किया था and Maruti Dzire and Swift almost same he car है। डिजायर एक सेडान कार हो जाती है एंड Swift एक प्रीमियम स्पोर्टी हैचबैक है। दोनों ही कारों में Engine सेम आता है, 1.2 लीटर का के ट्वेल्व Engine. सो दोनों ही कारों का पावर वगैरह भी ऑलमोस्ट सेम ही होने वाला है। वेल, सबसे पहले हम आपको बता दें कि Maruti Suzuki Swift CNG में VXI and ZXI variant में आने वाली है। इसके VXI cng का जो Price होने वाला है ये सात लाख सतहत्तर हजार एक्स शोरूम होने वाला है एंड इसके ZXI cng variant का जो Price होने वाला है ये आठ लाख पैंतालीस हजार रुपए होने वाला है। एंड अगर हम पेट्रोल एंड cng वाले वेरिएंट के Price का कंपेयर करते हैं तो ये 96,000 पेट्रोल वाले वेरिएंट से महंगा है। बाकी डायमेंशंस वगैरह आप स्क्रीन में देख सकते हैं, डायमेंशंस में कोई भी चेंजेस नहीं है Maruti Suzuki Swift CNG में। बट हाँ, हमें Engine पावर में चेंज देखने को मिलेगा। जहां Maruti Swift पेट्रोल में 89 PS का पावर प्रोड्यूस करती थी, वहीं अब ये cng में 77 PS का पावर प्रोड्यूस करने वाली है एंड 98.5 Nm का टॉर्क जनरेट करेगी। सो पावर में ड्रॉप हमें देखने को मिलेगा इसके cng वाले वेरिएंट में। एंड जो एक मेजर चेंजेस होने वाला है वो ये कि Maruti Swift के बैक वाले सस्पेंशन अब थोड़े से स्ट्रिप मिलेंगे हमें, क्योंकि जैसा आप जानते हैं कि बूट स्पेस में काफ़ी भारी cng टैंक मिलने वाला है एंड जो cng टैंक की कैपेसिटी होने वाली है ये 10 kg गैस की होने वाली है। एंड cng वाले वेरिएंट में हमें एक सेपरेट ECU कंट्रोल देखने को मिलेगा जो कि cng एंड पेट्रोल के बीच में वर्क करने वाली है। बाकी Swift cng केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में ही आने वाली है। बाकी जैसा आप भी जानते हैं कि Maruti की जो ये SCNG टेक्नोलॉजी है ये काफ़ी फ्यूल एफिशिएंट है। सो अगर हम Swift CNG के माइलेज की बात करते हैं तो ये समथिंग नियर अबाउट 31 km पर kg के आसपास होने वाला है। सो आप समझ सकते हैं कि काफ़ी अच्छी माइलेज निकालने वाली है Swift CNG में। बाकी यही था वीडियो हमारा Swift CNG के प्राइसेस एंड इसमें मिलने वाले Features को लेकर।